नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका राजनीतिक गलियारे में। आज इस प्रोग्राम में बात करेंगे हम कपिल सिब्बल को लेकर। जी हाँ, लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं यहाँ पर कपिल सिब्बल। क्यों? क्योंकि अचानक से कांग्रेस से इस्तीफा दे देना और सपा में अनौपचारिक रूप से दा, दाखिल हो जाना ये बहुत बड़ा सवाल खड़ा करता है। लेकिन आज इस प्रोग्राम में हम एक ऐसी बात करेंगे जो शायद अभी तक बहुत सारे लोगों ने सोची भी नहीं होगी। अब यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को छोड़ा है कपिल सिब्बल ने, क्यों? शायद ये माना जा रहा है कि शायद उन्हें वो पद नहीं मिला, वो ज़िम्मेदारी नहीं मिली जो चाहिए था उन्हें। उसके साथ साथ अब वो सपा में गए हैं, जो खुद ही एक डूबती नैया के तौर पर आ चुकी है सपा। लेकिन अब सपा में भी अगर उनको वही ज़िम्मेदारी, वही पद नहीं मिलता है आगे आने वाले टाइम में, तो क्या करेंगे कपिल सिब्बल? ये बहुत बड़ा सवाल यहाँ पर खड़ा होता है। तो इसी चीज को लेकर चर्चा करेंगे हम कि क्या कपिल सिब्बल आने वाले टाइम में कोई और कदम उठाते नजर आएँगे या फिर वापस से कांग्रेस की तरफ रुख करते नजर आएँगे, क्योंकि अब तो जो भी नेता इस्तीफा देता है उसके पास सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन बचता है, BJP की तरफ रुख करना। तो इसी चीज को लेकर आज हम मृत्युंजय यहाँ पर मौजूद है, उनके साथ हम लगातार चर्चा करेंगे कि क्या ऐसा सोचा जा सकता है कि आने वाले टाइम में जब सपा से भी धोखा मिलता है यहाँ पर कपिल सिब्बल को, तो क्या वो किसी और पार्टी की तरफ रुख करते दिखाई देंगे?
जी।
तो मृत्युंजय, सबसे पहले सवाल यही रहेगा कि कपिल सिब्बल ने जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया, उसके बाद वो कहते हैं कि इस्तीफा तो मैंने पहले ही दे दिया था, अभी सामने अभी आया है, इस तरीके की बात वो कहते नजर आए और यहाँ पर सपा में वो दाखिल हुए लेकिन अनौपचारिक रूप से।
जी। बिल्कुल।
तो क्या माना जा सकता है कि क्या खटपट रही होगी कांग्रेस पार्टी में जिस वजह से इतना बड़ा कदम यहाँ कपिल सिब्बल को उठाना पड़ा?
अ, सबसे पहले कशिश, आपको याद होगा 2019 या 2020 की बात है जब जी ट्वेंटी थ्री के नेताओं ने एक चिट्ठी लिखी थी कांग्रेस पार्टी को और सी डब्ल्यू सी को, कांग्रेस वर्किंग कमेटी को चिट्ठी लिखी गई थी। उस चिट्ठी में उन्होंने साफ, साफ कहा था कि भाई पार्टी में बदलावों की जरूरत है। उन्होंने अलग अलग स्तर पर बदलावों की मांग की थी। देखिए, एक तो नेतृत्व स्तर पर यानी लीडरशिप, पार्टी की लीडरशिप बहुत खराब है उसको लेकर, क्योंकि आपको याद होगा 2019 में जब राहुल गांधी पार्टी के अध्यक्ष थे तो उनकी अध्यक्षता में चुनाव लड़ा था पार्टी ने लोकसभा का और पार्टी को मुंह की खानी पड़ी और उस वक्त कांग्रेस पार्टी ने महागठबंधन बनाया था, उसको लेकर उन्होंने बात कही थी।
जी।
उसके बाद उन्होंने कहा था कि पार्टी की रणनीतियों में बदलाव की जरूरत है, चलिए उसको भी नजरअंदाज कर दिया गया। उन्होंने कहा कि जमीनी स्तर पर पार्टी को बदलाव की जरूरत है, उसको भी नजरअंदाज कर दिया गया। नए चेहरों को मौका दिया जाना चाहिए, उसको भी। और जी ट्वेंटी थ्री में तेईस ऐसे नेता थे जिन्होंने साफ तौर पर इस बात का जिक्र किया था, लेकिन उनकी अगुवाई किसने की थी? कपिल सिब्बल, मनीष तिवारी, इस तरीके के नेताओं ने उस चीज की अगुवाई की थी। अब देखिए कि उस वक्त को, उस बात को कितना लंबा वक्त हो चुका है।
जी।
अब क्या हुआ इस साल, क्या हुआ देखिए, पांच राज्यों में एक साथ विधानसभा चुनाव हुए। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को पांचों में हार का सामना करना पड़ा। तो जी ट्वेंटी थ्री के जो नेता लगातार मांग कर रहे थे उनकी आवाज और ज्यादा मुखर हो गई। उन्होंने फिर से खुलकर इन बातों को कहना शुरू कर दिया। आपको याद होगा गुलाम नबी आजाद कितने बड़े नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं कांग्रेस पार्टी के, उन्होंने खुलकर के ऐसी बातें करनी शुरू कर दी कि पार्टी में बदलाव होना चाहिए।
जी।
फिर उसके बाद सी डब्ल्यू सी की मीटिंग हुई, एक के बाद एक बैठकें ली गई दिल्ली में, तमाम नेता उसमें शामिल हुए, लेकिन नतीजा कोई नहीं निकला।
अब देखिए कपिल सिब्बल लगातार ऐसी बातें करते रहे। आपको याद होगा ऐसा बातें, ऐसी अफवाहें भी उड़ी थी कि जल्दी सचिन पायलट को देखिए कि आप अध्यक्ष पद सौंप सकते हैं, लेकिन वो चीजें भी कहीं रफा दफा हो गई।
जी।
अब तो देखिए एक लंबा वक्त, ये चीजें अचानक से नहीं हुई हैं, ये एक धीरे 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 करके जो जहर है वो घुलता गया है। कपिल सिब्बल दो तीन साल का वक्त लगा है। देखिए वो कपिल सिब्बल जो कभी मनमोहन सरकार में मंत्री हुआ करते थे, उन कपिल सिब्बल ने आज पार्टी छोड़ दी तो कोई बड़ी, बहुत छोटी चीज नहीं है, बहुत बड़ी चीज है। और जिस तरह से उन्हें पार्टी में नजरअंदाज कर दिया गया, आपको याद होगा जी ट्वेंटी थ्री के नेताओं की पूरी तरह से नजरअंदाजगी कर दी गई और उसमें कपिल सिब्बल उनके लीडर थे। तो इसी वजह से कहीं कपिल सिब्बल की नाराजगी खुल करके सामने आई है इस वक्त। और देखिए कहीं ना कहीं आप जानते हैं कि कांग्रेस पार्टी ने कपिल सिब्बल का अगर रेजिग्नेशन एक्सेप्ट भी कर लिया है तो उन्होंने कांग्रेस पार्टी की तरफ से इस बार कोई बयान नहीं आया। कब पता चलता है? जब ये पता चला कि राज्यसभा के टिकट पर, जब राज्यसभा के टिकट लेकर समाजवादी पार्टी की तरफ से कपिल सिब्बल जाने वाले हैं, तब ये बात खुली है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया, वरना उससे पहले कांग्रेस पार्टी के किसी नेता ने, क्योंकि उसी बीच देखिए चिंतन शिविर भी हुआ, चिंतन शिविर में भी कपिल सिब्बल शामिल नहीं हुए थे।
जी। नहीं, जी।
तो ये चीजें लंबे वक्त से होती हैं और अब जाके इसका खुलासा हुआ है।
अभी जिस तरीके से हमने देखा कि 31 साल लगभग यहाँ पर समय था जो कपिल सिब्बल कांग्रेस पार्टी के सदस्य रहे थे।
जी।
अब यहाँ पर सवाल इस चीज का उठता है कि जब मालूम है यहाँ पर हर किसी को, जनता को मालूम है, सरकारों को मालूम है कि कांग्रेस पार्टी का तो लगातार सुपड़ा साफ ही होता जा रहा है। और वहीं पर हमने उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भी देखा था कि महज 125 लगभग सीट यहाँ पर थी सदस्यों को मिला के सपा की, और सपा से जब से शिवपाल सिंह यादव कटने लगे हैं तब से सपा का भी बहुत बुरा हाल नजर आ रहा है।
बिल्कुल।
तो यहाँ पर कपिल सिब्बल का ये फैसला लेना कि सपा में दाखिल होंगे या उसके सदस्यता लेंगे, तो क्या सपा पार्टी उन्हें वो जिम्मेदारियां दे पाएगी, क्या उन्हें वो पद दे पाएगी? क्योंकि सपा भी कोई स्ट्रांग पार्टी नहीं है और आने वाले 2024 के लोकसभा, लोकसभा के चुनावों को देखा जाए तो सपा में उनका जाना क्या सही डिसीजन माना जा सकता है?
देखिए देखिए कशिश, सवाल आपका बहुत अच्छा है, लेकिन आप एक चीज देखिए कि अभी तक उन्होंने पार्टी की सदस्यता नहीं ली है, वो सिर्फ उनके टिकट पर देखिए राज्यसभा जाने की तैयारी कर रहे हैं।
जी।
और राज्यसभा देखिए वो जगह जहाँ पे ज्यादातर आपने देखा होगा इंटेलेक्चुअल टाइप के लोग जाते हैं, कोई भी बहुत साधारण सा व्यक्ति वहां पर नहीं पहुंच सकता।
जी।
आप वहां पर अगर उन नेताओं की लिस्ट उठा कर देखें तो उनके पास तमाम बड़ी डिग्रियां हैं, हर मुद्दे को लेकर बारीक से बारीक नजर वो रखते हैं। और देखिए कपिल सिब्बल कुछ कोई ना कोई ऐसी ही जगह चाहते थे जो जो उन्हें कांग्रेस पार्टी में रहकर नहीं मिल रही थी। क्या कांग्रेस पार्टी उन्हें पहले ही अगर राज्यसभा भेजने की बात कर दी थी तो क्या नौबत आती? शायद ये नौबत नहीं आती, क्योंकि देखिए आखिरकार समाजवादी पार्टी की तरफ से पहले कौन कौन देख कौन कौन नेता राज्यसभा गया? रामगोपाल यादव है जो राज्यसभा गए हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, अखिलेश यादव देखिए हमें याद है कि किस तरह से वो लोकसभा में रहे हैं।
जी।
लेकिन अब मौका था किसी और को भेजने का और ऐसे नेता को भेजने का जिसको सरकार का, देखिए सरकार पर सवाल वही खड़ा कर पाएगा जिसे सरकार, जो कभी सरकार का हिस्सा रहा हो, क्योंकि उसे पता है कि एक सरकार का जो स्ट्रक्चर है वो काम कैसे करता है।
जी।
और कपिल सिब्बल से ज्यादा बेहतर आदमी, क्योंकि देखिए सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, कानूनी तौर पर भी हर बारीकी के बारे में जानते हैं, वहीं सरकार का हिस्सा भी रहे हैं, मंत्रालय चलाया है तो जानते हैं कि मंत्रालय और सरकार कैसे काम करती है, पूरा तंत्र कैसे काम करता है। तो मुझे लगता है समाजवादी पार्टी का तो इसमें फायदा ही है। और कपिल सिब्बल भी देखिए जहां एक तरफ बेइज्जत होने से तो ज्यादा अच्छा आप राज्यसभा में बैठकर सरकार की नीतियों को घेरने का, सरकार की नीतियों का विरोध करें, उन्हें घेरने का काम करेंगे, तो आपको भी वहां पर ज्यादा फायदा होगा।
जी।
बल्कि कांग्रेस पार्टी में बैठे रहने से तो मुझे विकल्प ज्यादा बेहतर लगता है।
अगर इस चीज़ को लेकर बात की जाए, जिस तरीके से अभी कयास जो लगाए जा रहे हैं कि यहाँ पर एक तरीके से कांग्रेस पार्टी की तरफ से धोखा मिला है यहाँ पर कपिल सिब्बल को, और कहीं ना कहीं यहाँ पर सदस्यता भले ही ना लिए उन्हें सपा पार्टी में, लेकिन जिस तरीके से जब राज्यसभा के लिए उनका नाम आगे किया गया और वहाँ पर बात की जा रही है राज्यसभा में, तो कहीं ना कहीं ये कयास जरूर लगाए जा रहे हैं कि सपा पार्टी की अभी सदस्यता नहीं ली, अगर आने वाले टाइम में लेते हैं एक परसेंट उनकी सदस्यता और वहां से भी कोई ना कोई धोखा जरूर मिलता है, तो कपिल सिब्बल के पास फिर क्या ऑप्शन बचेगा?
जी। जी।
क्या वो BJP की तरफ रुख करते हुए नजर आएंगे? क्योंकि वो बहुत ही उम्दा नेता है और BJP हर किसी उम्दा नेता को अपनी पार्टी में जल्द ही ले लेती है।
देखिए, बात आपने बिल्कुल ठीक है, लेकिन अभी फिलहाल जिस तरह से कॉन्फिडेंस नजर आ रहा है कपिल सिब्बल का समाजवादी पार्टी को लेकर के, तो ये चीज कहनी बड़ी मुश्किल है कि शायद समाजवादी पार्टी ही उन्हें धोखा दे, क्योंकि समाजवादी पार्टी भी जानती है कि राज्यसभा में अगर उनकी तरफ से कोई नेता अगर BJP को अच्छे तरीके से घेर सकता है तो वो इस वक्त कपिल सिब्बल से ज्यादा बेहतर ऑप्शन समाजवादी पार्टी के पास भी नहीं है।
जी। जी। मृत्युंजय, मेरे एक आखिरी सवाल है कि सपा पार्टी की जहाँ बात हुई है तो आम सी बात है कि यहाँ पर आजम खान को कैसे भूला जा सकता है? आजम खान के वकील है कपिल सिब्बल और कपिल सिब्बल को इतना आगे तक पहुंचाया है, यहाँ राज्यसभा की बात हो रही है, तो आजम खान की जो नाराजगी यहाँ पर अखिलेश यादव से देखने को मिल रही है, क्या वो इसी तरीके से बरकरार रहेगी? क्या उन्हें अच्छा लग रहा है या फिर बुरा लगता हुआ नजर आएगा कि कपिल सिब्बल को तो राज्यसभा भेज दिया लेकिन मेरे से बात तक करने की यहाँ पर कोशिश नहीं की जा रही?
देखिए कशिश, सवाल आपका बहुत अच्छा है और मुझे लगता है कि बिल्कुल उन्हें बुरा लगेगा, क्योंकि आजम खान कोई बुरे नेता नहीं थे जिन्हें राज्यसभा भेजा जा सकता था। देखिए, उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को भी राज्यसभा भेजा जा सकता था, लेकिन उनकी नाराजगी बिल्कुल यहाँ रहेगी और आने वाला वक्त उनकी नाराजगी को और गहरा जाता नजर आएगा, क्योंकि उन्होंने अपने बयान में कहा है कि पहले हमने किसी, हम जहाज पर थे तो किसी कश्ती को नजर उठाकर भी नहीं देखा, लेकिन अब शायद बाकी कश्तियों से दुआ सलाम करने की जरूरत आने लगी है।
जी।
तो इसका मतलब यह है कि शायद वो विकल्पों की तलाश में है इस वक्त।
जी, तो ऐसा कहा जा सकता है कि आजम खान भी विकल्पों की तलाश में और वहीं पर कपिल सिब्बल को लेकर जिस तरीके की लगातार खबरें आ रही है तो वो कहीं ना कहीं दर्शाती है कि यहाँ पर कांग्रेस पार्टी से बढ़ती नाराजगी को वो भले ही तारीफ करते नजर आ रहे हो, लेकिन यहाँ पर नाराजगी का दौर लगातार जारी है हर एक पार्टी के, हर एक शख्स के, हर एक नेता के बीच में। तो देखना यही लाजमी होगा कि कपिल सिब्बल किस तरह के आने वाले टाइम में फैसले लेते हैं और क्या कांग्रेस पार्टी उन पर भी कटाक्ष करती नजर आती है, देखना लाजमी होगा।
जी।
आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए राजनीतिक गलियारा। मिलते हैं फिर इसी समय पर, नमस्कार।